मुरेना के सिविल लाइन थाना इलाके में कामवरियों से भरी ट्रेक्टर ट्राली को एक तेज रफटार ट्रक ने टक कर मार दी जिसमें 5-6 कावरियों की हालत गंभीर है वहीं दो कावरियों की इस घटना में मौत हो गई नैशनल हाइवे चवालीस पर हुए हादसे के बाद बाकी कामवरियों ने जाम लगा दिया जिसकी सूचना मिलते ही मौके पर पुलीस बल पहुँच गया जिसके बाद घायलों को जिला अस्पताल में भरती कराया गया है जह यह सभी कावडिया सिहोनिया थाना क्षेतर में कावर भर कर ला रहे थे इसमें कुछ कावडिया पैदल चल रहे थे मैं उनके साथ कुछ लोग ट्रैक्टर में सफर कर रहे थे देवरी के पास सुभा ट्रक ने ट्रैक्टर को टक कर मार दी घटना के बाद कामवरियों को प्राइश देकर जाम को खुलवाया गया यह सभी कावरिये उत्तर प्रदेश के सौरों से कावर भर कर ला रहे थे घटना में ट्रक ड्राइवर भी घायल है जिसका इलाज चल रहा है अब बिल्कुल यह जो है नेशनल आईवे पर थाना सिद्ल लाइन अंतर का देवरी के पास एक एक सिडेंट हुआ पावरिये जो है वह एक ट्रेक्टर से कुछ लोग ट्रेक्टर से चल ले थे कुछ लोग उनकी साथ वाले पैदल चल देश चल देश पीछे से आने वाले इसको टकर मार दी ट्रेक्टर को फिर वो ट्रेक्टर ट्रोली बलट गई और वह जो कावड़िये थे वो उसमें दो कावड़ियों की मृत्ति हो गई और पुछ लोग इसमें घाया ले शांगा विल्कुल जो उनके साथ वाले कावड़िये थे वह पर ही आईवे पे बैट और जाम की इस्तिती बन गई पुलिस को जैसी सुखना में पुलिस रथकाल मौपी पहुंकी और फिर उनसे बात्सीत की गई और समझा है इसके बाद जाम कुल गया हाँ ट्रक ड्राइवर को जो